Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक short reading है और बिल्कुल timeless है। सो देखते हैं कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स क्या हैं। सो, सबसे पहले हमारे पास है page of wands, the world, death, five of cups. Bottom of the deck पर हमारे पास है five of wands. So five five किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। मुझे डेफिनेटली ब्रेकअप सिचुएशन, सेपरेशन नज़र आ रही है और I feel के कुछ ऐसा था कि जो मजाक में शुरू हुआ और बढ़ते बढ़ते uh, बहुत सीरियस हो गया और आप लोगों का रिलेशन ख़त्म हो गया। रिसेंटली हुआ है, ब्रेकअप हुआ है या सेपरेशन है। सुपर स्पेसिफिक मैसेजेस। कुछ लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन भी हो सकता है। सो, इस वक्त आपके पर्सन बहुत सैड हैं, गुस्से में भी बहुत ज़्यादा हैं, रिग्रेट भी उन्हें हो रहा है, किसी बात का पछतावा हो रहा है। मे बी उन्होंने गुस्से में आपको इतना कुछ बोला है जिसका उन्हें पछतावा हो रहा है कि ओहो ये मैंने क्यों कह दिया, मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिए था। ये इंसान बहुत बहुत डीप रिग्रेट में नज़र आ रहे हैं, बहुत परेशान। एंड I feel आप दोनों के दरमियान बहुत ज़्यादा बहस हुई है, बहुत ज़्यादा लड़ाई, बहुत ज़्यादा एक दूसरे के ऊपर गुस्सा किया है, बड़ा आ, बहुत ज़्यादा फाइट हुई है। और उससे भी नीचे देखें एट ऑफ कप्स है। सो इस वक्त आप दोनों के दरमियान इमोशनल डिस्टेंस है। I feel आप भी अपने पार्टनर को इग्नोर कर रहे हैं, उनसे बात नहीं करना चाह रहे हैं और वो तो हैं ही बहुत ज़्यादा रिग्रेट में कि उन्होंने बहुत सारी बातें कर दी, बहुत कुछ कह दिया जो उन्हें नहीं कहना चाहिए था। सो I do feel कि ये एक बहुत ही पेनफुल कुछ लोगों के दरमियान एंडिंग हुई है, बड़ा ही पेनफुल साइकिल रहा है ये, काफ़ी टाइम से चल रहा था या अचानक अचानक नहीं लग रहा। I feel कि काफ़ी टाइम से चल रही थी कोई बात, कोई चीज़ जिस पर आप लोगों की डिस्कशन हुई, मजाक से चीज़ वो शुरू हुई और बहुत सीरियसनेस में बदल गई। सो ये एक ट्रांसफॉर्मेशन का पीरियड चल रहा है आप लोगों का इस वक्त और ऑब्वियसली ट्रांसफॉर्मेशन ईजी नहीं होती है, it's very difficult. आप लोग लर्न कर रहे हैं कोई लेसन और ये बहुत मुश्किल है। This is a very tough situation I feel. Let's see. So ये इंसान आपसे बात करना चाहते हैं, दिल कर रहा है उनका आपसे बात करने को। So we have three of wands and I feel कि ये इंसान राइट टाइम का वेट कर रहे हैं कि जब ये आपसे राब्ता करेंगे with the three of wands.
Oh God, five of pentacles. So आप देखें फाइव फाइव फाइव, फाइव आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। फाइव चेंज का नंबर भी और चैलेंज का भी। सो इस वक्त आप लोग एक बहुत ही चैलेंजिंग सिचुएशन में हैं। अम, ये इंसान बहुत ज़्यादा लॉस फील कर रहे हैं, आपका लॉस। ये भी हो सकता है कि आपके पर्सन को पैसों के हवाले से कोई लॉस हुआ है। We have the empress, but they feel कि वो आपको खोना नहीं चाहते हैं। एंड आई ऑल्सो फील कि आप में से कुछ लोगों के दरमियान एज गैप हो सकता है। द चैरियट, ये इंसान आपसे राब्ता करना चाहते हैं, आपको परस्यू करना चाहते हैं, वो आपको खोना नहीं चाहते हैं बिकॉज आप ये एम्प्रेस हैं, चाहे आप मेल हो या फीमेल, और आपके पर्सन उतने मच्योर नहीं हैं जितने आप मच्योर हैं। एज गैप भी हो सकता है कुछ लोगों का, बट, um, कुछ लोगों का इट्स नॉट अबाउट एज, वैसे ही आप ज़्यादा मच्योर हैं और आपके पर्सन उतने मच्योर नहीं हैं, समटाइम्स इमेच्योर बिहेव करते हैं। सो आई फील कि ये इंसान, इनको अपनी मिस्टेक रियलाइज़ हो रही है बहुत बुरी तरह से, बहुत ज़्यादा वो सैड हैं। आई फील कि आपने चीज़ों को मच्योरली हैंडल करने की मे भी कोशिश की, उन्होंने बहुत ज़्यादा गलत चीज़ें की, शाउट किया या कुछ भी बुरा भला कहा आपको, और अब वो बहुत सॉरी हैं। आई फील ये इंसान आपसे माफ़ी मांगेंगे, मांगना चाहते हैं बिकॉज उन्हें बहुत दुख हो रहा है कि उन्होंने आपसे ये क्या-क्या कह दिया है। दो और कार्ड्स ले लेते हैं। Okay, we have justice and two of pentacles. So ये इंसान ये सोच रहे हैं कि उन्होंने आपके साथ इंसाफ नहीं किया है। ये इंसान ये सोच रहे हैं कि उन्होंने आपको हर्ट किया है, आपके साथ वो अनफेयर हुए हैं, उन्हें ऐसे नहीं होना चाहिए था। उन्होंने किसी नाजायज़ बात पर आपका दिल दुखाया है, आ, कुछ नाजायज़ किया है, वो आपके साथ इंसाफ नहीं कर सके। सो अब वो स्केल्स को बैलेंस करना चाहते हैं, वो फेयर होना चाहते हैं आपके साथ, वो आपके साथ अनफेयर नहीं होना चाहते हैं। सो ये इंसान बैलेंस लेकर आना चाहते हैं। <clears throat> एंड विद द जस्टिस ऑब्वियसली ये भी बैलेंस का कार्ड है। सो ये इंसान इस वक्त एक बहुत डीप रिग्रेट में नज़र आ रहे हैं। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye-bye.